हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका। मैं Sandeep Parmar अपने चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, Crypto को लेकर मार्केट में बहुत सारी न्यूज़ निकल के आ रही हैं। अगर हम डेली की बात करें, कुछ ना कुछ खास निकल के आ रहा है, लेकिन इस इसमें से मैक्सिमम जितनी भी खबरें हैं वो सब अफवाह हैं, क्योंकि जब तक बिल संसद में पेश नहीं हो जाता और पारित नहीं हो जाता तब तक ये कहना बहुत मुश्किल होगा कि क्या बैन होने वाला है, किसे परमिशन मिलने वाली है और क्या रेगुलेट होने वाला है और क्या बैन होने वाला है। तो इसी कदम में आज एक और न्यूज़ निकल के आ रही है और ऐसी न्यूज़ जब मार्केट में न्यूज़ पब्लिश होती हैं या फिर बड़े-बड़े लेखकों के द्वारा ऐसी न्यूज़ मार्केट में फ्लैश की जाती हैं, जिसकी वजह से मार्केट में एक पैनिक सिचुएशन बनती है और नुकसान सिर्फ Crypto होल्डर्स का होता है, उन लेखकों का कुछ नहीं जाता है जो मार्केट में ऐसी न्यूज़ पब्लिक करते हैं। तो अभी की बात करें तो एक फेक न्यूज़ मार्केट में आई है जिसमें ये बताया जा रहा है कि India's Crypto bill propose arrest without warrants, warrant के अरेस्ट कर लिया जाएगा। जो रूल्स हैं अगर आप उनका वॉयलेशन करते हैं तो आपको जेल भेज दिया जाएगा। साथ ही साथ कुछ जेल का के प्रावधान के साथ कुछ फाइन का भी प्रावधान है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। गवर्नमेंट प्लान कर रही है सभी एक्टिविटीज़ को बैन करने की, माइनिंग को, होल्डिंग को, सेलिंग को या फिर कुछ प्राइवेट Crypto currencies को। तो ये कहना बिल्कुल अभी गलत होगा, क्योंकि जब तक बिल नहीं आ जाता तब तक मार्केट में बहुत सारी ऐसी न्यूज़ हैं जो कि मार्केट में एक पैनिक सिचुएशन क्रिएट कर रही हैं और Crypto होल्डर्स को डराने की कोशिश कर रही हैं। इन न्यूज़ की वजह से जो यहाँ पर इन्वेस्टर्स हैं उनका बहुत बड़ा नुकसान होता है। ऐसी न्यूज़ जब भी एक निवेशक मार्केट में देखता है तो उसके साथ एक पैनिक सिचुएशन मार्केट में आ जाती है और जितनी भी कंडीशंस हैं या फिर जो होल्डर्स हैं वो मार्केट में पैनिक हो जाते हैं और कहीं ना कहीं सेलिंग प्रेशर हावी होते हुए दिख रहा है। और इस आर्टिकल में बिल्कुल क्लियर कहा गया है कि ये जो सोर्सेज हैं वो क्लियर नहीं है या फिर ऑथराइज जो स्पीक, स्पीक पर्सन या फिर मीडिया के द्वारा कोई ऑथराइज सोर्स नहीं है इसका, लेकिन फिर भी मार्केट में Crypto करेंसी को बदनाम करने के लिए, उसके इन्वेस्टर्स को यहाँ से भगाने के लिए या फिर एक लॉस मेकिंग सेक्टर बनाने के लिए सारी न्यूज़ मार्केट में फ्लैश की जा रही हैं। और इस हेडिंग को आप बिल्कुल क्लियर ही समझ सकते हैं कि Crypto currency in India propose bill banning Crypto payment could mean jail for violations. Document show, अगर आपको डॉक्यूमेंट शो नहीं करते हैं या फिर जो रूल्स बनाए जाते हैं अगर आप उसे वॉयलेट, आप वॉयलेशन में पाए जाते हैं, उन नियमों का उल्लंघन करते हैं तो आपको बिना Warrant के जेल और कुछ करोड़ों रुपए का फाइन किया जाएगा। तो ये बिल्कुल फेक न्यूज़ है। आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको समझना चाहिए कि ऐसी मार्केट में बहुत सारी फेक न्यूज़ आएंगी अभी इस हफ्ते की बात करें तो आज ट्यूसडे है, आने वाले समय में या फिर हो सकता है कि इसी वीक में कहीं ना कहीं ये बिल कैबिनेट के द्वारा पास होकर संसद में पेश हो। तब तक मार्केट में बहुत सारी गलत न्यूज़ें फ्लैश होंगी, आपको बिल्कुल नहीं घबराना है तब तक जब तक मार्केट में बिल ना आ जाए। जो भी अब ये देखना होगा कि उस बिल के अंदर क्या क्या गवर्नमेंट प्रावधान लेके आ रही है, तब तक आपको बिल्कुल पैनिक नहीं होना है और कोई भी कंडीशन हो आपको अपने कॉइन्स को नहीं सेल करना है। अगर यहाँ पे कुछ भी बैन होता है तो आपको प्रॉपर टाइम मिलेगा सेल करने के लिए, प्रॉपर जस्टिफिकेशन के लिए। तो बिल्कुल ना घबराएं और अपने कॉइन्स को होल्ड करके रखें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा प्यार देने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you.